तो पानी पूरी जो बनाते हैं अपन बेलन से बनाते हैं, फिर उसके बाद जो अपने पूरी बनाने की जो मशीन आई है वो दबा के वैसे बनाते हैं, लेकिन उससे भी काफ़ी टाइम लगता है। तो उसका सॉल्यूशन मैंने बताया था कि एक ही बार में पैंतीस सौ, एक ही बार में पैंतीस सौ पूरी बन रही थी। लेकिन कहीं-कहीं आपका कमेंट ऐसा आया जो मेरे को लगा कि मेरे को इसके खोज के लिए निकलना पड़ा और आज मैं पहुंचा हूं वहां पर जहां पर मशीन लाइव दिखाएंगे आपको, प्रैक्टिकल करके यहीं पर दिखाएंगे। सबसे पहले तो आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है।
आपका धन्यवाद।
और सभी अपने व्यूअर्स देख रहे हैं तो उनको एक लगता है कि कहाँ जाके बात कर रहे हैं ये, तो थोड़ा परिचय दीजिए आपका।
मेरा नाम है विष्णुलाल माली, हनुमान जी पीपली मेनेरिया गली मेरा ये मोहल्ला है और मोहल्ले में हम रहते हैं। तीसरी मंजिल पे पानीपुरी बनाते हैं और दो लारियाँ हैं, होलसेल का व्यापार करते हैं। बड़ीसादड़ी में पूरी सप्लाई अपनी है और साइटों में भी जाती है, गाँव गाँव में सब तरफ देते हैं हम सप्लाई।
यानी कि जो आप पैकेट बना के बेचते हैं वो होलसेल में बेचते हैं।
हम सौ के सौ सौ के पैकेट बनाते हैं और होलसेल में बेचते हैं। बड़ीसादड़ी में पूरी सप्लाई है हमारी और गाँव में भी जाती है हमारी सप्लाई। सौ सौ के पैकेट करा के बेचते हैं हम।
कितने सालों से कर रहे हो ये बिजनेस?
ये हमारे को हो गए करीबन चार पाँच साल हो गए हैं।
तो चार पाँच साल में आपने मतलब कहाँ से शुरू किया और कहाँ तक पहुँच गए, क्या-क्या जुगाड़ लगाने पड़े आपको?
पाँच साल पहले तो हम हाथ से बनाते थे, बेलन से बनाते थे। फिर दो तीन साल हो गए जो मशीन लेके आए हो अपने पूड़ी बनाने की, उससे दबा रहे हैं। और अभी ये मशीन देखी हमने, फिर ये मशीन लेके आए। इसमें काफ़ी टाइम नहीं लगता है, इसमें आधा टाइम लगता है, आधा टाइम अपना बच गया है। इससे क्या है, अपने को दो आदमी होके भी बना सकते हैं, एक आदमी होता तो भी बना सकता है। बहुत ज़्यादा आदमी का कुछ काम नहीं है इसमें।
अच्छा, तो ये जो आप जुगाड़ू जो मशीन बता रहे हैं आप, तो ये मशीन आपने कहाँ से परचेज की है?
ये हमने बड़ीसादड़ी से लिए है, krishna krishi yantra है, वहाँ से लिए हमने मशीन और यहाँ पे लाके बना रहे हैं पूरी। और इससे हमारा क्या है, आधा फ़ायदा हो गया है। आधा टाइम लगता है, जो दो घंटे का काम था वो डेढ़ घंटे में, एक घंटे में हो जाता है। और एक आदमी दो आदमी बने होके बना सकते हैं, पाँच हज़ार पकौड़ी बना लेते हैं।
तो एक बार में कितनी पकौड़ी बन जाती होगी इस मशीन में?
ये सिलाइट के ऊपर आधार है, ज़्यादा सिलाइट होती है तो पैंतीस सौ भी बन जाती है, चार हज़ार भी बन जाती है, पाँच हज़ार भी दब जाती है इस मशीन के अंदर। ये सिस्टम है इसके अंदर।
तो अभी आप बना रहे हो तो एक बार में कितनी बनाते हैं?
अभी हम बना रहे हैं एक बार में सात सौ बनाते हैं। दस सिलेट है हमारे पास, बारह सिलेट है, बारह सिलेट के अंदर हम सात सौ पकौड़ी बनाते हैं।
अच्छा, तो अब जैसे कि अपन बात करते हैं कि आ, क्या होता है कि पकौड़ी फूलती नहीं है, तो आपको कैसा एक्सपीरियंस है, क्या कभी पकौड़ी फूली या नहीं फूली, कैसे?
पकौड़ी फुलाने का हमारे पास तरीका कुछ ही नहीं है और ये हम बना रहे हैं, इसके साइज के ऊपर आधार है। ज़्यादा साइज बड़ी करेंगे तो बड़ी हो जाएगी, वो मुंह के अंदर नहीं जा पाएगी। ये छोटी साइज होगी तो वो मुंह के अंदर आसानी से चली जाएगी। और इसमें बस यही तरीका है हमारा।
यानी कि इसको फोड़ के तो खा सकते नहीं है।
फोड़ के तो खा सकते हैं नहीं है, इसलिए इसलिए क्या माप सर होता है, लिमिट होता है कि इतनी लिमिट की पकौड़ी दबानी दबनी चाहिए, बस इसमें ये ध्यान रखने का है।
अच्छा, तो आप मशीन में जैसे कि देख रहे हैं कि एक बार में आप दबा रहे हो, तो क्या एक बार में सही बन जाती है या फिर अपन को चेक करना पड़ता है?
नहीं, चेक नहीं करना पड़ता। एक बार अपनों को नॉलेज आ गया, एक बार अगर आदमी ने दबा दी तो उसको बार बार दबाने की ज़रूरत नहीं है। एक ही बार में उसको टेक्नोलॉजी आ जाती है कि भाई ये लोड के ऊपर आधार है, जितना आप लोड लोगे उतनी पकौड़ी बड़ी बनेगी, जितना लोड कम लोगे उतनी पकौड़ी छोटी बनेगी, ये फ़र्क आता है।
अच्छा, तो अब जैसे कि अपन देख रहे हैं अभी जैसे ये है, तो अब क्या है इनको मतलब जैसे ही बनाए और तल दोगे या फिर कुछ टाइम के लिए रोकना पड़ेगा, कैसे?
कुछ टाइम के लिए इस पकौड़ी को बना के मशीन से फिर रोकना पड़ेगा इसको, तो ही पकौड़ी सही बनेगी, बाकी नहीं बनेगी।
अच्छा, तो एक साइड अगर अपन बेलन से बनाए या फिर जो पूड़ी बनाने की मशीन से बनाए और एक साइड इससे बनाए, तो कौन सा बेस्ट लगा, क्या फ़र्क दिखता है आपको?
वो पकौड़ी बनाते हाथ से बनाते, वो चार आदमी मिलके बनाते, तीन आदमी भी मिलके बनाते, और ये अकेले का काम है, अकेला उतनी वो बनाते चार आदमी मिलके, इतनी मैं अकेला बना देता हूँ। पैंतीस सौ के लमसम में अकेला बनाता हूँ, पैंतीस सौ के लमसम वो भी बनाते और मैं अकेला बनाता हूँ पैंतीस सौ के लमसम। दोनों चीज़ हमारे पास है मौजूद में, दोनों का काम कार्यक्रम चालू है। दोनों हाथ से बनाने वाले हाथ से बनाते हैं और मशीन पे मैं अकेला ही बनाता हूँ, और मैं एक बार में सात सौ पकौड़ी मैं दबाता हूँ। और सिलेटें होती है तो इसके अंदर आपने पैंतीस सौ भी दबा सकते हो, दो हज़ार भी दबा सकते हो एक साथ में, इस तरीके से ये मशीन है।
अच्छा, तो दोनों में क्या मतलब फूलने में कोई मतलब डिफरेंस दिखा?
नहीं, कोई दिक्कत है हमारे को कोई डिफरेंस नहीं है। फूलने में हाथ से बनाते हैं, जैसी मशीन से बना रहे हैं वैसी की वैसी हाथ से आ रही है, नो मशीन से भी आ रही है पकौड़ी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस खाली यही है इसके अंदर एक तो टाइम बचत हो रहा अपना, और इसको दाब से क्या तुरंत बन जाती है। अकेला आदमी होता है वो भी काम कर लेता है, दूसरे किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें।
लेबर बच रही है।
ले, अपने पास लेबर बच रही है इसमें, मशीन के हिसाब से क्या है अपनी लेबर बच रही है। मियाँ बीबी दोनों मिलके भी काम कर सकते हैं आराम से बैठ के, कोई टेंशन नहीं है। दो आदमी से बाकी लेबर की ज़रूरत नहीं है इस मशीन से, हाथ से कंप्लीट काम होता है बस।
अच्छा, तो इसको चलाने में कोई बिजली की ज़रूरत पड़ती है?
नहीं, बिजली की ज़रूरत नहीं पड़ती है इसमें, बिजली का कोई काम ही नहीं है। ये सिर्फ सिंपल मशीन है, अपने हाथ से दबाओ, खाली मेंटेनेंस अपने को रखना पड़ता है।
तो मेंटेनेंस में क्या करना है?
मेंटेनेंस में जो ये दबाव लगाते हैं इसमें अपने को ध्यान रखना पड़ता है, ज़्यादा हो जाएगी तो बड़ी हो जाएगी, थोड़ा कम दबाएंगे तो कम छोटी साइज रहेगी, और थोड़े और कम दबाएंगे तो और छोटी रहेगी। इसीलिए मध्यम वर्ग से इसको दबाना पड़ता है, बैलेंस बराबर होना चाहिए।
तो इस मशीन के साथ में आपको क्या क्या दिया है कंपनी से?
इसके साथ में हमारे को बारह सिलेट दी है, चौबीस थैली भी दी है, जिसके सिलेट के ऊपर लग के गोटी जमा के फिर वापस थैली लगानी, ऊपर भी थैली लगानी, नीचे भी थैली लगानी, फिर ऊपर थैली सिलेट लगानी, फिर सिलेट के ऊपर वापस थैली बिछानी, थैली के ऊपर वापस गोटियाँ जमानी, गोटी के बाद में वापस थैली रखनी, थैली के बाद में वापस सिलेट रखनी है।
अच्छा, इसी प्रकार मतलब कितनी स्लाइड लगेगी?
अभी हमारे पास बारह सिलाइट है, हम बारह सिलाइट हमारे को मशीन के साथ आई है, वो बारह सिलाइट से हम काम चला रहे हैं और तीन राउंड चार राउंड करते हैं हम और आधा पौन घंटा एक घंटा लगता है हमारे को।
ए, एक घंटे में कितनी बन जाती है आपके?
एक घंटे में पैंतीस सौ चार हज़ार के लमसम हम बना लेते हैं।
आप अकेले एक घंटे में बनाते हो और उधर अगर पैंतीस सौ बनाने कितने आदमी लगाते हो आप?
उधर हम चार आदमी लगाते हैं।
अच्छा, तो आपको कितना टाइम हो गया इस मशीन को यूज़ करते करते?
मशीन को यूज़ करते करते छः महीने हो गए हमारे को।
तो छः महीने में क्या बचत दिखी आपको?
छः महीने में एक तो जो लेबर लगाते हैं वो लेबर के पैसे बच गए हमारे, छः सात हज़ार रुपये लेबर के लगते हैं वो बच गए हमारे। एक आदमी के छः हज़ार सात हज़ार पगार होती है वो बच गई है। हम दो आदमी मिल के बनाते हैं, इससे ये फ़ायदा है।
तो चलो बहुत बढ़िया लगा, आपने पूरा लाइव दिखाया आज, मतलब जी खुश हो गया कि वास्तव में मैंने भी आज कुछ एक नई चीज़ देखी है।
हाँ, धन्यवाद आप सभी का।
तो दोस्तों अब तो आपको विश्वास हो गया होगा कि हकीकत में ये मशीन कुछ काम कर रही है और यहाँ पर ये पकौड़ी बन रही है। खरीदना हो तो कृष्णा कृषि यंत्र बड़ीसादड़ी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि ये मशीन आ गई है, दूसरे को किसी को पता नहीं है। जब तक आप वीडियो शेयर नहीं करोगे तब तक कैसे पता चलेगा? तो वीडियो को शेयर करो, वीडियो को लाइक करो और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करो, साथ में ही बेल आइकन को दबाओ, क्योंकि आने वाले जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाले jugad वाले वीडियो आप जल्दी से जल्दी देख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय भारत, जय राजस्थान, वंदे मातरम।